नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम एक मार्च के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, दिए गए कथनों में से कौन सा कथन निष्ठा का सर्वोत्तम वर्णन है? और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है निष्ठा को लेकर के। आप सभी को ध्यान में रखना है कि निष्ठा एक ऐसी परियोजना है जिसमें शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, जिससे कि इसका फायदा वहां पर पढ़ने वाले बच्चों को भी मिल सके। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जहां पर यह कहा जा रहा है कि प्रारंभिक स्तर पर सीखने के परिणामों में सुधार के लिए एक शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम। यह सही तरीके से निष्ठा का सर्वोत्तम वर्णन करता है, यानी कि क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज कल के PIB में आया है, जहां पर देश भर के उनचास शिक्षकों को राष्ट्रीय आईसीटी पुरस्कार प्रदान किए जाने की खबर की चर्चा की गई है। और इसी खबर में पीएम ई विद्या और निष्ठा को लेकर के भी चर्चा किया गया है। आप यहां पर भी देख सकते हैं, यहां पर लिखा गया है कि स्कूल प्रमुखों और शिक्षकों की समग्र उन्नति के लिए एक राष्ट्रीय पहल। तो इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? और यहां पर आपको चार कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, आईसीजे संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से एक है जो न्यूयॉर्क शहर में स्थित नहीं है। तो यहां पर हम चर्चा कर रहे हैं आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को लेकर के, और आप सभी को यह ध्यान में रखना है कि आईसीजे संयुक्त राष्ट्र की एक प्रमुख न्यायिक अंग है और इसका मुख्यालय हेग में स्थित है। अगर हम संयुक्त राष्ट्र के अन्य प्रमुख अंगों की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके जो अन्य प्रमुख अंग हैं वह संयुक्त राष्ट्र महासभा है, सुरक्षा परिषद है, संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद है, संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद है और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है वह हेग में स्थित है, यानी कि यहाँ पर जो पहला कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य स्वतः ही आईसीजे कानून के पक्षकार हैं और यह स्वतः ही उनसे जुड़े विवादों पर आईसीजे को अधिकृत करता है। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य स्वतः ही आईसीजे कानून के पक्षकार हैं, मतलब कि इसके सदस्य हैं, लेकिन यह स्वतः ही उनसे जुड़े विवादों पर आईसीजे का अधिकार क्षेत्र नहीं देता है।
आपको यह ध्यान में रखना है कि आईसीजे को अधिकार क्षेत्र तभी मिलता है जब दोनों पक्ष इसके लिए सहमत हों। कहने का असर यह है कि मान लीजिए अगर दो देशों के बीच में कोई विवाद है तो यहां पर जब तक ये दोनों देश नहीं चाहेंगे तब तक आईसीजे इस विवाद में कोई भी फैसला नहीं दे सकता, कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकता। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर दूसरा कथन गलत हो जाता है। आपको ध्यान में रखना है कि स्वतः ही उनसे जुड़े विवादों पर आईसीजे को कोई भी अधिकार नहीं मिलता। जब तक कि दोनों पक्ष राजी ना हो तब तक आईसीजे वहां पर कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, इसमें पंद्रह न्यायाधीश हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा और सुरक्षा परिषद द्वारा नौ साल के लिए चुना जाता है। तो ये कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं चौथे कथन को। चौथा कथन है, भारत कभी भी आईसीजे के किसी मामले में पक्षकार नहीं रहा है। तो यहां पर यह कथन गलत है, यानी कि यहां पर पहला और तीसरा कथन सही है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यहां पर पहला और तीसरा कथन सही है। यहां पर कुछ और प्रमुख जानकारियां मैंने आपको नोट के रूप में दे दी हैं, जिसको कि आप जरूर नोट कर लेंगे। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज द इंडियन एक्सप्रेस में आया है, जहां पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को लेकर के जितने भी मुद्दे हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, उसको लेकर के चर्चा किया गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन के द्वारा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में रशिया के खिलाफ आरोप लगाए गए हैं और ये जो आरोप है वह जेनोसाइड का है और इसी को लेकर के यह न्यूज द इंडियन एक्सप्रेस में दिया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, जरूर इसको ध्यान से पढ़ेंगे। आइए देख लेते हैं तीसरे क्वेश्चन को। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में समाचारों में रहे डोनबास क्षेत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन गलत है। यहाँ पर पहला कथन है, इस क्षेत्र में डोनेस्क और लुहांस्क राज्य शामिल हैं। तो यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं डोनबास क्षेत्र को लेकर के, और आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन का जो ये क्षेत्र है डोनबास, उसमें डोनेस्क और लुहांस्क दोनों राज्य शामिल हैं और ये दोनों राज्य रूस समर्थित विद्रोहियों के कब्जे में हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, यह एक औद्योगिक क्षेत्र है और कोयला भंडार के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर दूसरा कथन भी पूरी तरीके से सही है। आप सभी को ध्यान में रखना है कि डोनबास क्षेत्र अपने कोयला भंडारों के लिए जाना जाता है, यानी कि यहाँ पर जो दूसरा कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, यह क्षेत्र रूस और बेलारूस के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो यहाँ पर अगर हम दूसरे फिगर को देखते हैं जहां पर इस बात की चर्चा की गई है कि यूक्रेन के आसपास किन इलाकों में रूस के द्वारा अपनी सेना को स्थापित किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एरिया डोनबास का है जिसकी सीमा रूस से लगती है, लेकिन यहाँ पर है बेलारूस, यानी कि ये कहना कि डोनबास का सीमा बेलारूस से मिलता है ये गलत है। आप इसको फिगर में देख सकते हैं, यानी कि यहाँ पर जो तीसरा कथन है वह गलत है और इसके आधार पर क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर सिर्फ तीसरा कथन ही गलत है। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है जिसका शीर्षक है fighting in Ukraine must stop और ये यूनाइटेड नेशन के चीफ के द्वारा कहा गया है। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, SWIFT के संदर्भ में दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है और यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। यहां पर पहला ऑप्शन है, यह वित्तीय लेन देन से संबंधित सूचनाओं के त्वरित और दोष रहित आदान प्रदान के लिए विश्व स्तर पर बैंकों और वित्तीय संस्थाओं द्वारा उपयोग किया जाने वाला संदेश नेटवर्क है। तो आप सभी जानते हैं SWIFT को लेकर के मैंने Fact of the Day में चर्चा किया था और अगर उसके आधार पर अगर देखा जाए, अगर आपने उस चर्चा को सुना होगा तो आप सभी जानते होंगे कि यह जो कथन है SWIFT के बारे में वह पूरी तरीके से सही है। SWIFT एक ऐसी संस्था है जहां पर अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय लेन देन को लेकर के उससे जुड़ी सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है, यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वो सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, यह एक वैश्विक सदस्य स्वामित्व वाला सहकारी संस्था है जो एक घरेलू भारतीय बैंकों और विदेशी बैंक के बीच धन हस्तांतरित करती है। तो यहां पर यह कथन गलत है। हालांकि यह एक सहकारी संस्था जरूर है, लेकिन यह सिर्फ घरेलू भारतीय बैंकों और विदेशी बैंकों के बीच में धन का हस्तांतरण करने के लिए नहीं बनाया गया है। यह वित्तीय लेन देन को लेकर के एक संदेश नेटवर्क के रूप में कार्य करता है, यानी कि यहां पर जो दूसरा कथन है वह गलत है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, SWIFT के पास कोई फंड या प्रतिभूति नहीं होती है। तो यहां पर यह कथन भी पूरी तरीके से सही है। याद रखिएगा कि SWIFT के पास कोई फंड या फिर प्रतिभूति नहीं होता है। आइए देख लेते हैं चौथे कथन को। चौथा कथन है, SWIFT ग्राहकों के खातों का प्रबंधन नहीं करता है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि SWIFT एक ऐसी संस्था है जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बैंकों के बीच में जो वित्तीय लेन देन होता है उससे जुड़ी हुई सूचनाओं को एक दूसरे के बैंक के पास भेजता है। तो यहां पर इसका काम ग्राहकों के खातों का प्रबंधन करना नहीं है। तो यहां पर जो चौथा कथन है वो भी सही है, यह ग्राहकों के खातों का प्रबंधन नहीं करता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पहला, तीसरा और चौथा कथन सही है। तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है।
जिसका शीर्षक है Russian economy reels under array of sanction. तो यहां पर जब से यूक्रेन के साथ रूस का युद्ध चल रहा है उसके बाद से ही अमेरिका और यूरोपीय देशों के द्वारा रूस पर बहुत ही कड़े प्रतिबंध लगाए गए हैं। आप सभी ने देखा होगा कुछ दिनों पहले हमने इस बात पर भी चर्चा की थी कि रूस को SWIFT से भी निकालने को लेकर के प्रयास किए जा रहे हैं और इन्हीं सभी सैंक्शन की यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और यह क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, प्राचीन भारत की निम्नलिखित पुस्तकों में से किस एक में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है? और यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। आपको ध्यान में रखना है, मालविकाग्निमित्रम् कालिदास द्वारा रचित संस्कृत नाटक है, जहां पर पुष्यमित्र शुंग के बेटे अग्निमित्र और मालविका की प्रेम कहानी को लेकर के चर्चा किया गया है। यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि इसी पुस्तक में अग्निमित्र के पिता पुष्यमित्र शुंग के राजसूय यज्ञ को लेकर के भी चर्चा की गई है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मालविकाग्निमित्रम्। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय मानसून परियोजना कार्यालय को लेकर के, जिसको लेकर के एक न्यूज कल के PIB में आया है, जहां पर यह कहा गया है कि सरकार के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मानसून परियोजना कार्यालय का शुभारंभ किया गया। इसी न्यूज में इसको लेकर के काफी चर्चाएं की गई हैं, सारे इंपॉर्टेंट बातें यहां पर दी गई हैं, तो आप लोग जरूर इसको डाउनलोड करके पढ़ लेंगे। यहां पर यह कहा गया है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 के अवसर पर सरकार के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मानसून परियोजना कार्यालय का शुभारंभ किया गया है। यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर यह कहा गया है कि भारत में IMPO की स्थापना का मतलब होगा कि मानसून के कारण मौसमी बदलाव के समाधान के लिए एक एकीकृत वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विस्तार करना, मानसून एवं चक्रवातों की भविष्यवाणी कौशल को बढ़ाना, मदद संबंधी बेहतर संचालन एवं सेवाओं के लिए मानसून अनुसंधान को मजबूत करना। इसके अलावा यहां पर यह भी कहा गया है कि इससे कृषि, जल संसाधन, आपदा प्रबंधन, जल विद्युत एवं जलवायु के प्रति संवेदनशील सामाजिक आर्थिक क्षेत्रों के लिए मानसून अनुसंधान जैसे क्षेत्रों में ज्ञान की साझेदारी और क्षमता निर्माण को बढ़ावा मिलेगा। तो यहाँ पर सरकार के द्वारा इसलिए इसलिए बनाया गया है क्योंकि मानसून से जुड़े हुए जो भविष्यवाणियां होती हैं, यहाँ पर जो चक्रवात आते हैं, उसको लेकर के जो भारत की जो समझ है वह और ज्यादा मजबूत होगा। हम किस तरीके से भारी वर्षा के समय, चक्रवातों के समय आपदा प्रबंधन कर सकते हैं, इसको लेकर के मदद मिलेगा, जिसकी चर्चा इस न्यूज में किया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। और यहाँ पर जो इसका एडवांटेज है, जो इसके फायदे हमें मिलने वाले हैं, इसको आपको ज्यादा ध्यान से पढ़ना है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण समाचारों से जुड़े हुए हैं, इन सभी को आप रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।